तो नेक्स्ट टॉपिक हम डिस्कस करेंगे कि इंटरफेरेंस के अंदर जो फ्रिंजेस मिलती है उनकी पोजीशन क्या होगी और उनकी विड्थ कितनी होती है। तो देखो कैलकुलेशन करने के लिए एक छोटा सा अपन एक सिस्टम बनाते हैं। यहाँ पे मान लेते हैं कि ये दो स्लिट्स हैं एस वन और एस टू, ये एस वन स्लिट है, ये एस टू स्लिट है, और यहाँ पे हमने एक लाइट का सोर्स रखा हुआ है जिससे जो वेव फ्रंट है वो इस स्लिट के ऊपर, इन स्लिट्स के ऊपर इंसिडेंट होता है और यहाँ से सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट होती है। यहाँ से कुछ डिस्टेंस के ऊपर, सपोज करो ये डिस्टेंस है डी, कैपिटल डी मान लेते हैं इसको, इतना डिस्टेंस पे हमने स्क्रीन को रखा हुआ है। किसको रखा है यहाँ पे? स्क्रीन, जहाँ पे आपको पैटर्न दिखाई देगा। ठीक है, ये इन दोनों स्लिट्स का सेंटर है, दोनों स्लिट्स के बीच का डिस्टेंस मान लेते हैं स्मॉल डी, ऐसा हमने एज्यूम कर लिया यहाँ पे। ठीक है, तो आपको क्या क्या पता है? आपको स्मॉल डी पता है यानी दोनों स्लिट्स के बीच का डिस्टेंस पता है, आपको कैपिटल डी पता है यानी कि स्क्रीन और स्लिट्स के बीच का डिस्टेंस पता है। ठीक है, और जो लाइट हम यूज़ करेंगे उसकी वेवलेंथ भी पता होगी। भी मोनोक्रोमेटिक लाइट हम यूज़ करेंगे यहाँ पे। मोनोक्रोमेटिक का मतलब है सिंगल फ्रीक्वेंसी या सिंगल वेवलेंथ की लाइट। ठीक है, तो ये दोनों स्लिट का सेंटर पॉइंट है और यहाँ पे होगा स्क्रीन का सेंटर पॉइंट, ये स्क्रीन का सेंटर है यहाँ पे, सी मान लेते हैं इसको। अब सबसे पहले हम ये देखते हैं कि स्क्रीन के सेंटर पे आपको कौन सी फ्रिंज दिखाई देगी। ठीक है, तो एस वन और एस टू स्लिट, इन दोनों से जो सेकेंडरी वेवलेट्स चलेंगी, अगर उनको स्क्रीन के सेंटर पे पहुंचना है तो उनको इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल करनी पड़ेगी। आप देख रहे हो डायग्राम में, ये वाली डिस्टेंस है डी बाई टू और ये है कैपिटल डी। नीचे वाले ट्रायंगल के लिए भी ये वाली डिस्टेंस है डी बाई टू और ये डिस्टेंस कितनी है कैपिटल डी। तो जब आप ये दोनों डिस्टेंस कैलकुलेट करोगे, पाइथागोरस थ्योरम लगा दो चाहे, तो ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस क्या आएगी बराबर। इसका मतलब जब एस वन और एस टू स्लिट से सेकेंडरी वेवलेट्स पॉइंट सी के ऊपर पहुंच रही हैं तो वो एक साथ पहुंचेंगी, क्योंकि यहाँ पे एक ही वेव फ्रंट से वो एमिट होती है और यहाँ पे अगर पहुंचने में उनको इक्वल टाइम लगा, इसका मतलब क्योंकि ये डिस्टेंस इक्वल है और मीडियम भी सेम है दोनों के लिए, मीडियम भी चेंज नहीं हो रहा, इसका मतलब वो इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल करेंगी इक्वल टाइम के अंदर। तो स्क्रीन का जो सेंटर है वहाँ पे जब ये पहुँच रही होंगी तो उस टाइम पे कौन सा सुपरपोजिशन होगा, मतलब इनके बीच में कोई पाथ डिफरेंस नहीं है, ये एक साथ पहुंच गए ना यहाँ पे, और एक साथ अगर पहुंच रही है वेव्स तो उनके बीच में कौन सा सुपरपोजिशन होगा, कंस्ट्रक्टिव। तो कौन सी फ्रिंज मिलेगी आपको, ब्राइट फ्रिंज, क्योंकि आपको ब्राइटनेस दिखाई देगी स्क्रीन के सेंटर में। ब्राइटनेस का रीजन ये है क्योंकि यहाँ पे कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन हुआ और यहाँ पे जीरो नंबर की ब्राइट फ्रिंज बनेगी, है ना, जीरो नंबर की ब्राइट फ्रिंज। जीरो नंबर इसलिए बोला क्योंकि ये स्क्रीन का सेंटर और यहाँ पे जो भी फ्रिंज बनती है उसको अपन जीरो नंबर देते हैं, तो ये जीरो नंबर की ब्राइट फ्रिंज है। फिर इसके बाद में फर्स्ट सेकंड थर्ड ये ऊपर और नीचे दोनों साइड में बाकी की फ्रिंजेस बनेंगी। अब हमको स्क्रीन के ऊपर रैंडमली एक पॉइंट लेना है, मान लो ये वाला पॉइंट है पी, और यहाँ पे जब ये सेकेंडरी वेवलेट्स पहुँचेंगी तब इनके बीच का पाथ डिफरेंस कितना होगा और उसके अकॉर्डिंग कौन सी फ्रिंज आपको यहाँ पे दिखाई देगी, मतलब यहाँ पे मैक्सिमम इंटेंसिटी मिलेगी या मिनिमम इंटेंसिटी, ये हमको फाइंड करना है। भाई सेंटर का तो समझ में आ गया कि सेंटर पे एस वन और एस टू स्लिट से जितनी भी सेकेंडरी वेवलेट्स पहुंचेंगी सबको बराबर डिस्टेंस कवर करनी है, और बराबर डिस्टेंस कवर करेंगी तो इनके बीच का पाथ डिफरेंस हमेशा क्या रहेगा, जीरो। ठीक है, तो स्क्रीन के सेंटर की बात हो गई। अब पी पॉइंट की बात करेंगे तो इसको अपन मिटा देते हैं एक बार, ये अभी इसका रोल नहीं है, इसका काम हो चुका है। तो स्क्रीन के सेंटर पे आपको ब्राइट फ्रिंज मिलेगी। ठीक है, अब मुझे देखना है इस पी पॉइंट के ऊपर। ठीक है, तो पी पॉइंट के ऊपर हम देखेंगे तो पी पॉइंट के ऊपर आपको एस वन और एस टू स्लिट से सेकेंडरी वेवलेट्स को इंसिडेंट करना है। तो ये सेकेंडरी वेवलेट्स यहाँ पे एस वन स्लिट से और एस टू स्लिट से इंसिडेंट हो रही है। देखो इस बार क्या देख रहे हो आपकी जो एस वन स्लिट है यहाँ से जो सेकेंडरी वेवलेट्स चलेंगी और पी पॉइंट के ऊपर पहुँचेंगी, और एस टू स्लिट से जो सेकेंडरी वेवलेट्स चलेंगी उनको जब पी पॉइंट पे पहुँचना है तो ये अलग अलग डिस्टेंस कवर कर रही है। ये वाली डिस्टेंस कम है, ये वाली डिस्टेंस ज़्यादा है, तो इनके बीच में क्या क्रिएट हो जाएगा, एक पाथ डिफरेंस आ जाएगा, है ना। और उस पाथ डिफरेंस को कैलकुलेट करने का एक सिंपल तरीका है, छोटी लाइन से बड़ी लाइन के ऊपर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो। ये परपेंडिकुलर सपोज करो एम पॉइंट के ऊपर इंटरसेक्ट कर रहा है इस बड़ी लाइन को, तो इसके आगे वाली ये जो डिस्टेंस है ये ऑलमोस्ट इक्वल मान सकते हो आप। अगर दो लाइनों के बीच का एंगल बहुत छोटा हो तो उस कंडीशन में हम क्या कर सकते हैं, अगर दो लाइनें बहुत छोटे एंगल के ऊपर हैं तो उनकी उनकी लेंथ का डिफरेंस फाइंड करने के लिए छोटी लाइन से बड़ी लाइन पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, और जहाँ पे परपेंडिकुलर इंटरसेक्ट करेगा, जैसे ये पॉइंट है ये बी पॉइंट है, तो बी पॉइंट पे इसने इंटरसेक्ट किया तो इधर वाले जो डिस्टेंस है इसको क्या माना जा सकता है, ऑलमोस्ट इक्वल, और बाकी जो लेंथ बचेगी वो इन दोनों लाइनों के लेंथ के डिफरेंस के बराबर होगी। तो ये थोड़ी सी ज्योमेट्री अपन ने यूज़ करी है यहाँ पे, और छोटी लाइन से बड़ी लाइन पे परपेंडिकुलर ड्रॉ किया। अब ये जो डिफरेंस आएगा ना, एस टू एम जो डिस्टेंस होगी एक तरह से, ये इन दोनों लाइनों की या दोनों जो सेकेंडरी वेवलेट्स है वो जो डिस्टेंस कवर करेंगी उनका पाथ डिफरेंस आ गया। ठीक है, तो पाथ डिफरेंस को हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, पाथ डिफरेंस बराबर होगा एस टू एम। ये चीज़ समझ में आई क्या? पाथ डिफरेंस कैलकुलेट करने का तरीका क्या है कि जो छोटी लाइन से छोटी लाइन है उससे बड़ी लाइन के ऊपर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करो, परपेंडिकुलर जहाँ पे इंटरसेक्ट करेगा वो वाली जो डिस्टेंस होगी इधर वाली, आगे वाली डिस्टेंस तो दोनों के लिए बराबर मानेंगे, और इधर वाली जो डिस्टेंस आएगी वो क्या होगी, इन दोनों की लेंथ का डिफरेंस होगा, और लेंथ का जो डिफरेंस होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, पाथ डिफरेंस, क्योंकि पाथ का जो डिफरेंस है वो एस टू एम होगा यहाँ पे। अब एस टू एम को कैलकुलेट करना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे मान लेते हैं कि ये वाला एंगल है थीटा, ये वाला एंगल मैंने थीटा मान लिया, तो एंगल के सामने ये क्या हो गया, एंगल के सामने ये क्या होगा, परपेंडिकुलर। ये राइट एंगल ट्रायंगल है तो एंगल के सामने ये क्या हो गया, परपेंडिकुलर, ये क्या हो गया, हाइपोटेनियस। इन दोनों में क्या रिलेशन होता है, ये रिलेशन यूज करके हम एस टू एम फाइंड करेंगे। तो हमको पता है कि ये जो, अ, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस है, इसको हम लिख सकते हैं साइन थीटा। क्या लिख सकते हैं इसको? Sine theta. तो हमने लिखा perpendicular S to M divided by hypotenuse यानी स्मॉल डी। तो बताओ एस टू एम क्या आएगा यहाँ पे? Path difference S to M equal to क्या आएगा यहाँ पे? डी साइन थीटा आएगा। तो ये अपने पास में पाथ डिफरेंस आ गया, ठीक है। लेकिन ये जो पी पॉइंट आपने कंसिडर किया है, ये सपोज करो एक्स डिस्टेंस पे कंसिडर किया है स्क्रीन के सेंटर से, तो आपके पास जो फॉर्मूला आना चाहिए वो एक्स का, कैपिटल डी का, इनका फॉर्मूला आना चाहिए। ये फॉर्मूला आ गया अपने पास थीटा की टर्म्स में, तो इसको अपन कन्वर्ट करेंगे। अब तो कन्वर्ट करने का तरीका ये है कि यहाँ पे ये जो साइन थीटा है, देखो यहाँ पे जितने भी एंगल्स बनेंगे वो स्मॉल बनेंगे। उसका रीज़न क्या है? क्योंकि दोनों स्लिट्स के बीच में डिस्टेंस काफ़ी कम होती है, आपको बताया था मैंने, और स्क्रीन कंपेरेटिवली दूर रखा होता है। तो जब सेकेंडरी वेवलेट्स स्क्रीन के ऊपर पहुँचती है तो उनके बीच का जो एंगल होगा वो बहुत छोटा होगा। जैसे मैं एक डायग्राम बना के बताता हूँ, जैसे ये दोनों स्लिट्स हैं, एक्चुअल में ये होगा और यहाँ पे स्क्रीन रखा है, तो यहाँ पे पी पॉइंट है सपोज करो, तो एस वन स्लिट से और एस टू स्लिट से जो सेकेंडरी वेवलेट्स इस पॉइंट के ऊपर पहुंचेंगी, आप खुद देख रहे हो कि उनके बीच का एंगल कितना होगा, बहुत छोटा, क्योंकि डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा है और स्लिट्स के बीच का डिस्टेंस काफ़ी कम है, इसकी वजह से ऐसा होगा। तो एंगल अगर छोटे होते हैं, कहीं भी अगर एंगल छोटे होते हैं तो हम साइन थीटा को क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे इसको हम लिखेंगे डी टेन थीटा के ऑलमोस्ट इक्वल लिख सकते हैं इसको। पाथ डिफरेंस को हम नॉर्मली डेल्टा के सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं, तो इसको मैं डेल्टा लिख देता हूँ कि जो पाथ डिफरेंस है वो कितना है, डेल्टा, और जो बराबर होगा डी टेन थीटा के। अब डायग्राम से आपको टेन थीटा की वैल्यू फाइंड करनी है एक्स और कैपिटल डी के टर्म्स में। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये दोनों स्लिट्स का जो सेंटर पॉइंट है, दोनों स्लिट्स का ये जो सेंटर पॉइंट है, इसको मैं पी पॉइंट से ज्वाइन कर देता हूँ। देखो ये मैंने पी पॉइंट से मिलाया इसको, ये जो इस दोनों स्लिट्स का सेंटर है इसको किससे मिला दिया, पी पॉइंट से मिलाया। तो यहाँ पे जो एंगल बनेगा, ये वाला एंगल, ये मुझे फाइंड करना है कि ये कितना होगा। तो देखो ये एंगल कितना है यहाँ पे थीटा, और ये मैंने यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉ किया इस लाइन के ऊपर, ये एंगल कितना है यहाँ पे 90, ठीक है। ये एंगल 90 है, तो देखो यहाँ पे एक छोटा ट्रायंगल आपको ऊपर भी दिखेगा, ये वाला एंगल, तो ये वाला ट्रायंगल, तो इसमें ये वाला एंगल भी क्या होगा, 90 डिग्री के बराबर होगा। इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करके यहाँ पे ड्रॉ करके बताता हूँ। जैसे ये पॉइंट है एस वन और ये नीचे पॉइंट है एस टू, ये आपने ऐसे डायग्राम बना रखा है, ठीक है। और जो स्लिट का सेंटर है वहाँ से भी हमने एक लाइन ड्रॉ करी है, है ना, यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, तो ये एंगल 90 डिग्री है। मैं ये बोल रहा हूँ कि ये वाला एंगल भी क्या होगा, ऑलमोस्ट 90 डिग्री के बराबर होगा। रीज़न, क्योंकि ये दोनों स्लिट्स काफ़ी पास पास है और पॉइंट काफ़ी दूर है, तो ये जो लाइनें आप ड्रॉ कर रहे हो ना, ये वाली, ये वाली और ये वाली लाइन, ये ऑलमोस्ट पैरेलल ही रहेंगी। और अगर पैरेलल है तो अगर ये वाली लाइन इस लाइन के ऊपर परपेंडिकुलर है तो इस लाइन के ऊपर भी ये ऑलमोस्ट परपेंडिकुलर ही होगी, इसलिए हम इस एंगल को क्या बोल रहे हैं, 90 डिग्री, ये वाला एंगल। तो अगर ये एंगल 90 है तो इस छोटे वाले ट्रायंगल में बताओ कि ये वाला एंगल कितना होगा, ये वाला 90 माइनस थीटा, क्योंकि ये वाला जो ट्रायंगल है इसमें ये थीटा है, ये 90 है, तो ये 90 माइनस थीटा बचा है ना। ये 90 माइनस थीटा होगा तो देखो ये लाइन और ये लाइन ये दोनों परपेंडिकुलर है, हॉरिजॉन्टल लाइन ये और ये वर्टिकल लाइन ये परपेंडिकुलर है। अगर ये 90 माइनस थीटा है तो ये कितना होगा, ये थीटा होगा, तो ये वाला एंगल बनेगा यहाँ पे थीटा। ये वाला एंगल की बात हो रही है तो ये वाला एंगल कितना है, थीटा। समझ में आया क्या? देखो दोबारा देखो, ये वाला जो ट्रायंगल था इसमें हमने इस एंगल को थीटा मान रखा है, ये थीटा है, ठीक है। और ये क्योंकि हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया था तो ये क्या हो गया यहाँ पे 90 डिग्री एंगल, ये 90 है तो यहाँ पे देखो ऊपर वाले जो ये जो छोटा वाला ट्रायंगल बनेगा इसमें ऊपर वाला ये वाला एंगल कितना होगा, ये भी 90 डिग्री के बराबर होगा। अगर ये 90 डिग्री है तो ये थीटा है, ये 90 है तो ये कितना होगा 90 माइनस थीटा, ये 90 माइनस थीटा है तो फिर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन के बीच का ये वाला टोटल एंगल 90 है तो ये 90 माइनस थीटा और ये कितना हुआ, ये थीटा होगा। तो ये वाला जो एंगल है ये हमें चाहिए था यहाँ पे, और ये इसलिए चाहिए क्योंकि आप इस वाले ट्रायंगल में अगर देखोगे ध्यान से, ये वाला ट्रायंगल है इसमें, तो इसमें एंगल थीटा के सामने ये क्या आ गया परपेंडिकुलर, और ये क्या आ गया बेस। तो इनमें रिलेशन आप इजीली फाइंड कर सकते हो अगर इस ट्रायंगल को आप कंसिडर करते हो तो। तो इस राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर टेन थीटा को क्या लिख सकते हो आप, X upon capital D perpendicular upon base. तो ये जो आपने लिखा है ना अभी डी, डी टेन थीटा, इस डी टेन थीटा में टेन थीटा की वैल्यू हमें पुट करनी है, और हमें क्या चाहिए था, एक्स और डी के अंदर कैपिटल डी के अंदर फॉर्मूला चाहिए था। तो हमने क्या किया, ये जो राइट एंगल ट्रायंगल है इसको कंसिडर किया और इसमें हमने क्या लिखा, टेन थीटा इक्वल्स टू क्या लिखूं, tan theta equals to X upon capital D. ये बात समझ में आई क्या, ये तो बताओ। तो हमने डी टेन थीटा है ना, इसको लिख दिया D into X upon capital D. Tan theta की जगह क्या लिख रहा हूँ, एक्स अपॉन कैपिटल डी, ये वाला ट्रायंगल है इससे। तो ये अपने पास में क्या आया, पाथ डिफरेंस आ गया। अब क्या करना है, अब आपको कंडीशंस चेक करनी है कि कब आपको ब्राइटनेस मिलेगी और कब आपको डार्कनेस मिलेगी। सबसे पहले हम ब्राइटनेस के लिए देखेंगे। तो पहली कंडीशन फॉर ब्राइट फ्रिंज, कौन सी फ्रिंज के लिए देखना है, ब्राइट फ्रिंज के लिए। देखो ब्राइट फ्रिंज के लिए देखना है। ब्राइट फ्रिंज के लिए क्या कंडीशन होती है कि जो पाथ डिफरेंस है डेल्टा वो एन लैम्डा के बराबर होता है। याद आया क्या, जो पाथ डिफरेंस अगर वो एन लैम्डा होगा दो लाइट वेव्स के बीच में, तो उनके बीच में कौन सा सुपरपोजिशन होगा, कंस्ट्रक्टिव, और उस कंडीशन में आपको ब्राइटनेस मिलेगी। तो ये जो सेकेंडरी वेवलेट्स एस वन और एस टू स्लिट से जा रही हैं पी पॉइंट के ऊपर, अगर इनके बीच का पाथ डिफरेंस एन लैम्डा के बराबर है, एन लैम्डा का मतलब है जैसे लैम्डा है, टू लैम्डा है, three lambda, four lambda, N lambda कुछ होना चाहिए ऐसा, तो क्या मिलेगी वहाँ पे, ब्राइटनेस मिलेगी। तो पी पॉइंट पे आपको ब्राइटनेस तभी मिलेगी जब ये पाथ डिफरेंस जो हमने कैलकुलेट किया डी एक्स अपॉन डी, ये किसके बराबर होगा, एन लैम्डा के बराबर होगा। तो लिख दो इसको एन लैम्डा के बराबर, लिखो D X upon capital D equal to N lambda, ये कंडीशन आ गई, समझ में आया क्या। और यहाँ से एक्स कैलकुलेट कर लो कि एक्स क्या होगा, तो एक्स इक्वल्स टू हम लिखेंगे N D lambda upon small D.
तो ये एक्स वो डिस्टेंस आ गई जहाँ पे एन नंबर की ब्राइट फ्रिंज आपको मिलेगी, क्योंकि ये ब्राइट फ्रिंज वाली कंडीशन आप, आपने लगाई है कि अगर ये पाथ डिफरेंस इतना हुआ ना तो आपको ब्राइटनेस मिलेगी। तो आपको कौन सी फ्रिंज मिलेगी यहाँ पे पी पॉइंट के ऊपर? ब्राइट फ्रिंज। और उसके लिए एक्स कितना होगा, मतलब एन नंबर की जो ब्राइट फ्रिंज है उसके लिए डिस्टेंस कितनी होगी स्क्रीन के सेंटर से, तो वो होगी N D lambda upon small D. यहाँ पे, अ, ये जो एक्स है इसको मैं एक्स एन लिख देता हूँ, छोटा सा एन लगा दिया ताकि हमको याद रहे कि ये एन नंबर की ब्राइट फ्रिंज की कंडीशन आ रही है अपने पास। एक्स कौन सी डिस्टेंस है, क्योंकि देखो फॉर्मूले में एन आ रहा है ना सामने, N D lambda upon small D, इसका मतलब ये एन नंबर की ब्राइट फ्रिंज की स्क्रीन के सेंटर से डिस्टेंस आ गई, तो इसको एक्स एन लिख दिया ताकि समझने में थोड़ी सी आसानी रहे, ठीक है। अब हमको एक चीज़ और पता है कि दो ब्राइट फ्रिंजेस के बीच में हमेशा एक क्या होती है, डार्क फ्रिंज होती है, और उसकी विड्थ कितनी होती है, तो दो कंटिन्यूस वाली कोई भी जो ब्राइट फ्रिंज है उनके बीच का डिस्टेंस कैलकुलेट कर लो। जैसे एक तो फ्रिंज है एन नंबर की और एक उसके ऊपर है एन प्लस वन नंबर की, तो उनके बीच का जो डिस्टेंस होगा, मतलब स्क्रीन के सेंटर से मान लो यहाँ पे एन नंबर की ब्राइट फ्रिंज बन रही है, यहाँ पे पी पॉइंट पे कौन सा नंबर की है ये, एन नंबर की ब्राइट फ्रिंज है, और एन प्लस वन नंबर की ब्राइट फ्रिंज थोड़ी सी और ऊपर होगी यहाँ पे इस क्यू पॉइंट, पॉइंट पे मान लो, तो ये वाली डिस्टेंस कितनी हुई, एक्स एन प्लस वन हुई, क्योंकि यहाँ पे एन प्लस वन नंबर की ब्राइट फ्रिंज की बात हो रही है, और इन दोनों के बीच में ये जो डिस्टेंस आएगी ये क्या होगी, width of the dark fringe, width of the dark fringe. समझ में आया कि दो ब्राइट फ्रिंजेस के बीच में क्या होती है, एक डार्क फ्रिंज होती है, उसकी विड्थ कैलकुलेट करनी है तो एक काम करो कि स्क्रीन के सेंटर से एन प्लस वन नंबर की जो ब्राइट फ्रिंज है उसकी पोजीशन फाइंड कर लो, फिर एन नंबर की जो ब्राइट फ्रिंज है उसकी पोजीशन फाइंड कर लो, दोनों को माइनस कर लो, तो ये डिस्टेंस आ जाएगी, उसी को हम क्या बोलेंगे, width of the dark fringe. इसको बीटा से रिप्रेजेंट करेंगे हम लोग, तो बीटा का फॉर्मूला क्या हुआ, width of the, width of the dark fringe, ठीक है, बीटा इक्वल्स टू लिख सकते हो X N plus one minus X N. Simple formula है, तो सिंपल कैलकुलेशन कर रहे हैं, कोई इसमें टिपिकल कैलकुलेशन नहीं है, सिंपल अपन फॉर्मूले लगाने हैं कि ये डिस्टेंस पता है तो ये डिस्टेंस भी पता है, तो ये डिस्टेंस कैसे कैलकुलेट करोगे, X N plus one minus X N कर लोगे। और एक्स एन प्लस वन का मतलब क्या है, एन प्लस वन नंबर की जो ब्राइट फ्रिंज है उसकी स्क्रीन के सेंटर से डिस्टेंस, और एक्स एन का मतलब क्या है, एन नंबर की जो ब्राइट फ्रिंज है उसकी स्क्रीन के सेंटर से डिस्टेंस। तो दोनों डिस-, डिस्टेंस अगर आपको पता चल गई तो वैल्यूज पुट करके सॉल्व कर लो। अब करके देखते हैं, देखो बीटा इक्वल्स टू क्या आएगा, एक्स एन प्लस वन क्या होगा, जैसे अगर मैं एन नंबर की ब्राइट फ्रिंज की पोजीशन फाइंड करना चाहूँ तो मुझे एन यहाँ पे, यहाँ पे एन पुट करना है। अगर मुझे जैसे सपोज करो थर्ड नंबर की ब्राइट फ्रिंज की पोजीशन फाइंड करनी है तो एन की वैल्यू क्या पुट करोगे, थ्री। ऐसे अगर एन प्लस वन नंबर है कोई भी, एन से एक ज़्यादा, तो एन प्लस वन नंबर की ब्राइट फ्रिंज की पोजीशन फाइंड करनी है तो यहाँ पे एन की जगह क्या पुट करना होगा, एन प्लस वन। एन की वही वैल्यू पुट करनी है जिस नंबर की ब्राइट फ्रिंज की पोजीशन आप फाइंड कर रहे हो। तो मुझे x n plus one calculate करना है तो मैं क्या पुट करूंगा, n plus one d lambda upon small d, और माइनस करना है एक्स एन, एक्स एन ये रहा n d lambda upon small d. आया क्या समझ में भाई? एन प्लस वन नंबर की जो ब्राइट फ्रिंज है उसकी पोजीशन क्या है, n plus one into d lambda upon small d, और एन नंबर की ब्राइट फ्रिंज की पोजीशन क्या है, n d lambda upon small d. अगर ऐसे में पूछता आपको एन माइनस वन नंबर की जो ब्राइट फ्रिंज है उसकी पोजीशन क्या है, तो एन की जगह एन माइनस वन पुट कर देते। एन तो वो नंबर है जिस जितने नंबर की ब्राइट फ्रिंज की पोजीशन आप फाइंड कर रहे हो, चाहे वो एन हो या एन प्लस वन हो, एन माइनस वन हो, कुछ भी हो, एन तो एक इंटीजर वैल्यू कोई भी। जैसे मान लो थर्ड नंबर पूछा मैंने, थर्ड नंबर की ब्राइट फ्रिंज कहाँ बनेगी, तो एन की वैल्यू थ्री पुट कर दिया आपने, वही तो कर रहे हैं, ठीक है। सब्ट्रैक्ट करो इनको, तो ये आएगा देखो n d lambda upon small d, जो इससे कैंसिल हो जाएगा, और ये one into d lambda upon small d ये बचेगा, तो ये आएगा d lambda upon small d. और ये क्या आ गई अपने पास में, ये आ गई जो डार्क फ्रिंज बनेगी दो ब्राइट फ्रिंजेस के बीच में, उस डार्क फ्रिंज की विड्थ आ गई। ब्राइट फ्रिंज वाला फॉर्मूला लगाओगे ना तो कौन सी, अ, फ्रिंज की विड्थ मिलेगी आपको, डार्क फ्रिंज की विड्थ, क्योंकि दो ब्राइट फ्रिंजेस के बीच में क्या होती है, एक डार्क फ्रिंज बनती है, इसलिए हमें ये फॉर्मूला लगाना है। ब्राइट फ्रिंज वाला फॉर्मूला लगाया मैंने तो मुझे क्या मिला, width of the dark fringe मिला। समझ में आई क्या बात? ठीक है, तो याद रखना है। अच्छा, यहाँ पे एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है कि ये जो डार्क फ्रिंज की विड्थ है इसमें कहीं भी एन नहीं आ रहा, एन नहीं आ रहा इसका मतलब ये कोई भी नंबर की डार्क फ्रिंज हो सबकी विड्थ इतनी होगी। ये कोई particular third number fourth number ऐसे कोई नंबर की डार्क फ्रिंज की विड्थ नहीं है, ये रैंडमली कोई भी डार्क फ्रिंज हो इंटरफेरेंस पैटर्न के अंदर जितनी भी डार्क फ्रिंजेस हैं सबकी विड्थ क्या होती है, बराबर। और विड्थ कितनी होगी, d lambda upon small d. आया समझ में? ठीक है, अब मैं आपको डार्क फ्रिंज की कंडीशन कैलकुलेट करके बताता हूँ। तो ये वाली जो कंडीशन अभी हमने कैलकुलेट करी है वो लिख देता हूँ मैं। ब्राइट फ्रिंज के लिए लिख रहा हूँ, देखो ब्राइट फ्रिंज के लिए कंडीशन क्या आई, x n equals to n d lambda upon small d. और बीटा कितना आया, ये बीटा कि-, किसका है, width of the dark fringe, dark fringe की विड्थ, ठीक है, ये होगा beta equals to d lambda upon small d, simple एकदम। अब मैं आपको for dark fringe, dark fringe के लिए कैलकुलेट करके बताता हूँ।
इसके लिए डेल्टा कितना होना चाहिए लिख देते हैं यहाँ पे। देखो डार्क फ्रिंज के लिए, डार्क फ्रिंज के लिए होना चाहिए two N minus one lambda by two. तो अब आपको सिंपली ये करना है कि आपने जो पाथ डिफरेंस कैलकुलेट किया था D X N upon capital D, X N, N इसलिए लगा रहा हूँ मैं साथ में क्योंकि वो एन नंबर की डार्क फ्रिंज की या एन नंबर की ब्राइट फ्रिंज की पोजीशन का फॉर्मूला बन जाए, इसलिए मैंने एन लगाया छोटा सा समझने के लिए, ठीक है। तो अगर ये path difference D X N upon capital D ये बराबर हो गया किसके, two N minus one into lambda by two, ठीक है। अगर ये पाथ डिफरेंस इतना सेट हो गया तो इसका मतलब पी पॉइंट के ऊपर डिस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन होगा, ठीक है। कंडीशन लगा लगा के चेक कर रहे हैं अपन। तो अगर ये पाथ डिफरेंस इतना हुआ तो डिस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन होगा पी पॉइंट के ऊपर, फिर यहाँ पे आपको डार्क फ्रिंज मिलेगी, इसका मतलब डार्क फ्रिंज की पोजीशन का फॉर्मूला अपने पास आ जाएगा two N minus one D lambda upon two D. आया कि नहीं आया, ठीक है, ये अपने पास फॉर्मूला आ गया। और अगर आपको फाइंड करना हो, सपोज करो कि दो डार्क फ्रिंज के बीच में जो विड्थ, अ, ब्राइट फ्रिंज बनती है उसकी विड्थ कितनी होगी, तो ब्राइट फ्रिंज की विड्थ कैलकुलेट करने का फॉर्मूला सेम ही रहेगा। सपोज करो यहाँ पे एन नंबर की डार्क फ्रिंज बन रही है इस बार, हो सकता है ऐसा कि यहाँ पे एन नंबर की डार्क फ्रिंज बन रही हो और एन प्लस वन नंबर की डार्क फ्रिंज कहाँ बनेगी ऊपर, तो इन दोनों डार्क फ्रिंज के बीच में क्या बनेगी, एक ब्राइट फ्रिंज बनेगी। उसकी विड्थ कैलकुलेट करने का तरीका वही X N plus one minus X N कर लो, तो सॉल्व करोगे तो आंसर आ जाएगा। तो अब ये जो विड्थ होगी ना, अगर मैंने इन दोनों को ये पॉइंट और ये पॉइंट, यहाँ पे ये मान रखा है कि यहाँ पे डार्क फ्रिंज बन रही है, तो डार्क फ्रिंजेस के बीच में कौन सी फ्रिंज बनती है, ब्राइट फ्रिंज। अल्टरनेट होती है ना fringes, bright dark bright dark, तो यहाँ पे बनेगी ब्राइट फ्रिंज। तो ब्राइट फ्रिंज कौन सी, मतलब यहाँ पे डार्क की जगह क्या आ जाएगा, width of the bright fringe आ जाएगा। फॉर्मूला सेम ही रहेगा। तो अब मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ विड्थ ऑफ द, देखो विड्थ ऑफ द क्या कैलकुलेट करना है, width of the, uh, dark fringe वाला फॉर्मूला लगाओगे तो ब्राइट फ्रिंज का विड्थ का फॉर्मूला आएगा। ब्राइट फॉर्मूला सेम ही रहेगा। क्या है formula, beta equals to X N plus one minus X N. Solve कर लो इसको। एक्स एन प्लस वन का मतलब क्या है, यहाँ पे ये जो फॉर्मूला आपने डिराइव किया है, यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला है, इस पे एन की जगह क्या पुट करना है, एन प्लस वन पुट करना है। तो ये रहा एन, एन की जगह क्या पुट कर दो, एन प्लस वन, ये देखो माइनस वन, ये वाला माइनस वन आया, D lambda upon two D, और माइनस करना है एक्स एन, एक्स एन का फॉर्मूला ये है, जहाँ पे एन था वहाँ पे मैंने क्या पुट किया, एन प्लस वन पुट किया X N plus one calculate करने के लिए। समझ में आई ये बात। और जब आप इसको सॉल्व करोगे, ये जैसे आपने इसको अंदर कैलकुलेट कर लिया, मल्टीप्लाई करके सॉल्व किया, तो फाइनली आप क्या देखोगे कि आंसर आएगा यहाँ से beta equals to D lambda upon small D, वही आंसर आएगा जो पहले आ रहा था।
इसका मतलब ये है कि चाहे ब्राइट फ्रिंजेस हो या डार्क फ्रिंजेस हो, सबकी विड्थ क्या होती है, बराबर। चाहे ब्राइट फ्रिंज हो या डार्क फ्रिंज हो, सबकी विड्थ क्या होगी, बराबर होगी। इक्वल विड्थ की ब्राइट और डार्क फ्रिंजेस बनेगी। मतलब स्क्रीन के ऊपर अल्टरनेट जो फ्रिंजेस बनती हैं उनकी विड्थ भी बराबर होती है और वो अल्टरनेटिवली इक्वल डिस्टेंस पे बनते जाएंगी। जैसे एक ब्राइट फ्रिंज है, फिर डार्क फ्रिंज है, फिर ब्राइट फ्रिंज है, तो उनके बीच का जो गैप है वो फिक्स रहेगा, ठीक है। और जो width of the bright fringe और डार्क फ्रिंज है वो भी इक्वल होगा। तो यहाँ पे सिर्फ तीन फॉर्मूले आपको याद करवा रहा हूँ मैं, तीन फॉर्मूले याद करने हैं। पहला फॉर्मूला तो ये है कि ब्राइट फ्रिंज के लिए कंडीशन क्या है, N D lambda upon small D. दूसरा है डार्क फ्रिंज के लिए कंडीशन क्या है, two N minus one D lambda upon two D. और दोनों की विड्थ का फॉर्मूला क्या है, चाहे ब्राइट फ्रिंज हो या डार्क फ्रिंज हो, D lambda upon small D. ये तीन फॉर्मूले तो याद कर ही सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। देखो ब्राइट फ्रिंज के लिए फॉर्मूला है N D lambda upon small D, dark fringe की पोजीशन का फॉर्मूला है two N minus one D lambda upon two D, और फ्रिंज विड्थ का फॉर्मूला क्या है बोलो, D lambda upon small D. अरे आया कि नहीं आया, ठीक है। तो ये तीन फॉर्मूले अपन को याद करने हैं, तीन फॉर्मूले याद कर लेना। इसके बाद में मैं एक दो चीज़ें और बताता हूँ आपको। कई बार पूछेंगे कि एंगुलर पोजीशन या angular width of the fringes बताओ। तो एंगुलर विड्थ या एंगुलर पोजीशन का मतलब क्या है, एंगल बताना है। फिर ये जो थीटा एंगल है ना यहाँ पे, इस एंगल को पूछ रहा हूँ। जैसे सपोज करो मैं पूछूँ कि एन नंबर की जो यहाँ पे, सपोज करो एन नंबर की यहाँ पे ब्राइट फ्रिंज बन रही है, तो एन नंबर की जो ब्राइट फ्रिंज पी पॉइंट के ऊपर बनेगी उसका एंगल कितना होगा, उसकी एंगुलर पोजीशन क्या होगी, हॉरिजॉन्टल लाइन से उसका एंगल कितना होगा, उसी को हम क्या बोलते हैं, एंगुलर पोजीशन। तो ये एंगल पूछा जा रहा है थीटा, ये एंगल थीटा पूछ रहा है इस बार आपको। इसको कैलकुलेट करना बिल्कुल आसान है। देखो एंगल के सामने ये क्या हो गया, परपेंडिकुलर, ये क्या हो गया, बेस। तो टेन थीटा क्या लिखा था अभी हमने, टेन थीटा क्या होता है बताओ, X N upon capital D, X N upon capital D आएगा ना। ध्यान से समझना, अगर मुझे एन नंबर की, एन नंबर की ब्राइट फ्रिंज यहाँ पे मिल रही है सपोज करो, या डार्क फ्रिंज मिल रही है, कोई भी फ्रिंज मिले, तो अगर मुझे ये एंगल बताना है उसके लिए, इसको मैं थीटा एन लिख देता हूँ, क्योंकि एन नंबर की ब्राइट या डार्क फ्रिंज की पोजीशन का फॉर्मूला एक तरह से, तो इसको टेन थीटा एन लिख दिया। तो टेन थीटा एन किसके बराबर है, X N upon capital D के बराबर है, इसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। और थीटा अगर बताना है तो हमने ये क्या मान रखा है यहाँ पे कि एंगल्स आर वेरी स्मॉल, अगर एंगल्स छोटे हैं तो ये जो टेन थीटा है इसको आप क्या लिख सकते हो, सिर्फ थीटा भी लिख सकते हो। For small angles tan theta को थीटा भी लिखा जा सकता है। तो ये प्रॉपर्टी हमने यूज करी और थीटा एन को लिख दिया X N upon capital D. अब क्योंकि मैं एक्स एन की वैल्यू ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुका हूँ for bright fringe and for dark fringe, तो इनको अगर कैपिटल डी से डिवाइड कर दोगे आप दोनों को, तो एंगुलर पोजीशन के फॉर्मूले आ जाएंगे अपने पास।
समझ में आया क्या? जैसे ब्राइट फ्रिंज की एंगुलर पोजीशन क्या होगी, तो एक्स एन अपॉन डी करोगे तो ये कैपिटल डी हट जाएगा फॉर्मूले से और फॉर्मूला आएगा N lambda upon small D. और अगर पूछा जाए कि जो डार्क फ्रिंज है उसकी एंगुलर पोजीशन बताओ, तो इसको X N upon capital D करना है, तो फॉर्मूला क्या बनेगा, two N minus one lambda upon two D. बोलो आया कि नहीं आया? मतलब एंगुलर पोजीशन फाइंड करनी हो तो एक्स एन को डिवाइड करना होता है कैपिटल डी से। तो सिंपली ऐसे याद कर लो कि ये जो फॉर्मूले हैं, जैसे ब्राइट फ्रिंज की पोजीशन का फॉर्मूला है उसमें से कैपिटल डी हटा दोगे तो वो एंगुलर पोजीशन का फॉर्मूला बन जाएगा। जो डार्क फ्रिंज की पोजीशन का फॉर्मूला है उसमें से कैपिटल डी हटा दोगे तो ये angular position of the dark fringe का फॉर्मूला बन जाएगा। और फ्रिंज विड्थ वाला जो फॉर्मूला है उसमें से कैपिटल डी हटा दोगे तो वो एंगुलर विड्थ का फॉर्मूला बन जाएगा। एंगुलर विड्थ का मतलब है जैसे यहाँ पे एन नंबर की आपको ब्राइट फ्रिंज मिली और यहाँ पे एन प्लस वन नंबर की, तो एन प्लस वन नंबर की जो ब्राइट फ्रिंज है उसका जो एंगल होगा, ये वाला एंगल, ये कितना होगा, थीटा एन प्लस वन, और इन दोनों को माइनस करोगे तो ये वाला एंगल आ जाएगा कि यहाँ पे जो, जो भी फ्रिंज आपको मिल रही है उसकी एंगुलर विड्थ कितनी, ये एंगल कितना है, डी थीटा बोल देते हैं। तो डी थीटा को हम क्या बोल रहे हैं, एंगुलर विड्थ। कैलकुलेट करने का तरीका वही होगा जैसे पहले X N plus one minus X N कर रहे थे, अभी क्या करेंगे, theta N plus one minus theta N. Solve करोगे तो आंसर क्या आएगा कि यहाँ पे कैपिटल डी नहीं आएगा फॉर्मूले में। मतलब ये जो तीन फॉर्मूले मैंने आपको बताए हैं याद करने के लिए, उनमें से कैपिटल डी हटाते ही सबके आगे एंगुलर वर्ड ऐड हो जाएगा। जैसे पहले पोजीशन का फॉर्मूला क्या था, एक्स एन इक्वल्स टू, जैसे ब्राइट फ्रिंज के लिए पोजीशन का फॉर्मूला क्या था, X N equals to N D lambda upon small D. अगर इसे एंगुलर पोजीशन बोलना है तो कैपिटल डी हटाना पड़ेगा, तो क्या बन-, क्या बनेगा formula, N lambda upon small D. Dark fringe की पोजीशन का फॉर्मूला क्या था, two N minus one D lambda upon two D. Angular position का फॉर्मूला बनाना है तो कैपिटल डी हटा दो, two N minus one lambda upon two D. अरे कितना आसान है एकदम। और फ्रिंज विड्थ का जो फॉर्मूला है उसमें देख लो कि बीटा इक्वल्स टू क्या था, D lambda upon small D. Angular width अगर कैलकुलेट करनी है कैपिटल डी हटा दो, आंसर क्या आया, लैम्डा अपॉन स्मॉल डी। ये लो।